आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Divine music में। आज मैं आपको बताऊंगी hanuman जी के 5 मुख कैसे हुए। आज मैं आपको panchmukhi hanuman g की चमत्कारी कथा सुनाऊंगी, आप सब ध्यान से सुनिएगा। hanuman जी का पंचमुखी रूप बहुत ही दिव्य और चमत्कारी है। मान्यता है कि इस रूप में बजरंगबली की पूजा करने से आपके जीवन में सुख शांति स्थापित होती है और सभी कष्ट दूर होते हैं। आइए अब मैं आपको hanuman जी की कथा बताऊंगी। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार चैत्र मास की पूर्णिमा को hanuman जी का जन्म हुआ था और इसी दिन उनका जन्मोत्सव मनाया जाता है। भगवान के इस रूप की पूजा करने से आपके जीवन में सभी प्रकार के कष्ट दूर होते हैं। वास्तु में भी panchmukhi hanuman जी की तस्वीर घर में लगाना बहुत ही शुभ माना गया है। अब मैं आपको बताऊंगी आखिर hanuman जी को पंचमुखी अवतार क्यों लेना पड़ा था। जब भगवान राम और रावण के बीच में युद्ध चल रहा था तो अपनी सेना को परास्त होते देख रावण ने अपने मायावी भाई अहिरावण से मदद मांगी। अहिरावण मां भवानी का परम भक्त और तंत्र विद्या का बड़ा ही ज्ञाता था। उसने माया के जाल से भगवान राम की पूरी सेना को नींद में सुला दिया और राम लक्ष्मण का अपहरण करके उन्हें पाताल लोक ले गया। कुछ देर में ही विभीषण को अहिरावण की यह चाल समझ में आ गई। उन्होंने hanuman जी को यह संदेश भिजवाया कि वह पाताल लोक में जाकर भगवान राम और लक्ष्मण की मदद करें। पाताल लोक में जब hanuman जी पहुंचे तो उसका सामना सबसे पहले अपने पुत्र मकर ध्वज से हुआ। युद्ध में बजरंगबली ने उसे परास्त किया तो फिर वह उस स्थान पर पहुंचे जहां अहिरावण ने राम और लक्ष्मण को बंधक बनाकर रखा था। अहिरावण चूंकि मां भवानी का भक्त था, इसलिए उसने पांच दिशा में पांच दीपक मां भवानी के नाम से जला रखे थे। उसे यह वरदान प्राप्त था कि जो कोई उन पांचों दीपक को बुझा पाएगा वही उसका वध कर पाएगा। अहिरावण को हराने के लिए तब भगवान जी को पंचमुखी रूप धारण करना पड़ा। उत्तर दिशा में वराहमुख, दक्षिण दिशा में नरसिंहमुख, पश्चिम दिशा में गरुड़मुख, आकाश की तरफ हयग्रीवमुख एवं पूर्व दिशा में hanuman मुख। इस प्रकार hanuman जी पांच मुख धारण करके पांच दिशाओं के दीपकों को बुझाया और अहिरावण का वध करके राम लक्ष्मण को उनके चंगुल से मुक्त कराया। तो अहिरावण का घमंड चूर करने और उसका वध करने के बाद hanuman जी ने पंचमुखी धारण किया। hanuman जी बहुत ही बलशाली और पराक्रमी थे। hanuman जी श्री राम के अनन्य भक्त थे, इसीलिए घर में hanuman जी की पूजा करने से नकारात्मक ऊर्जा खत्म होती है और सकारात्मक ऊर्जा का निवास होता है। हमारे सभी दुख कष्ट दूर होते हैं। बोलो जय श्री राम, जय hanuman. ऐसी अच्छी अच्छी जानकारी के लिए मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए, मेरे चैनल Divine Music को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।